डबालोटी का इस्तेमाल सेहत के लिए कितना नुक्सान दे है डबालोटी अमुमा नाश्ते में इस्तेमाल की जाने वाली गिजा मानी जाती है लेकिन क्या ये फाइदे मन है आमवा में एक ये भी तास्र पाया जाता है कि डबालोटी मरीजों के खाने के लिए बहतरी और नरम घिजा है जबके ये तास्र नहायद गलत है इसमें कोई शक नहीं है कि स्टार्च और कार्बो हाइड्रेट्स की जाती होने की सबब डबालोटी का इस्तेमाल मादे और निजा में आजमा के लिए नहायद नुकसान साबित होता है डबालोटी में फाइबर और गंदुम में पाए जाने वाली इगजायत ना होने की बराबर होती है जिसके नतीजे में इंसान मुतादित बिमारियों में गिर सकता है डबालोटी पर की जाने वाली एक तेकीक में ये बात सामने आई है कि वाइड ब्रेड के इस्तिमाल से मादे और आंतों से मुतालिक मुतादित शिकायत का सामना करना पड़ सकता है जिसमें कब्स की शिकायत सरे फेरिस्त है माहिरीन की जानिब से तेकीक में शामिल वजाकारों को दो गुरूपों में तक्सीम किया गया था एक गुरूप के अफराद को सुफेद यानि रिफाइन आर्टे से बनी वाइड ब्रेड जबके दूसरे गुरूप को ब्राउन यानि के मुकमल घजाई अजिजा से तयार की गई ब्राउन ब्रेड इस्तेमाल करवाई गई और बादजा दोनों गुरूप के रजाकारों के सहसे मुतालिक टेस्ट किये गए तैकिक के नतीजे में सामने आने आने वाले नताइश से मालूम हुआ कि दोनों तरह की डबल ओटी के फवाईद सहत पर एकसा थे अलबता ब्राउन ब्रेड को वजन कम करने और आन्तों के कैंसर में मुबतला अफराद के लिए कदर बेतर जबके वाईट बिरेड को कब्स मादे में दर्द और निजाम आजमा से मुतालिक दिगर छोटी मोटी शिकायत का सबब पाया गया